Hello friends, welcome back to my channel all in one TET. दोस्तों, मैं इस वीडियो में बात करने वाली हूँ ctet exam 2022-23 में आपको कितने बोनस अंक मिलेगा उसके विषय में। उससे पहले जो इस चैनल पर नए विजिट कर रहे हैं उस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बगल में बेल आइकन है उसे प्रेस कर लीजिए ताकि ctet exam से जुड़ी हुई कोई भी बड़ी अपडेट का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। तो फ्रेंड्स, बढ़ते हैं वीडियो की तरफ और बात करते हैं कि आप सभी अभ्यर्थी जिन्होंने ctet की परीक्षा दी है, जिनका नंबर जैसे कि ओबीसी में 82 पे पास हो जाते हैं, एससी एसटी में 75 तक कैटेगरी बना के रखी गई है, लेकिन हालाँकि 82 ही मार्क्स लाना है और जनरल के लिए 90 मार्क्स लाना है। तो जिन भी अभ्यर्थियों का वन टू मार्क्स से नंबर जो है उनकी छूट रही है या फिर एग्जैक्ट उतनी ही आई हुई है, उन अभ्यर्थियों को डर सा लगा हुआ है कि ctet में एक दो नंबर ऊपर नीचे होती है तो उनका उन, उन, उनके साथ क्या होगा, उनके रिजल्ट किस तरह के आएँगे, क्या वो क्वालिफाई हो पाएँगे या नहीं हो पाएँगे। तो दोस्तों, मैं इन सारी प्रॉब्लम और कंफ्यूजन को इस पूरे वीडियो में आप लोगों का सॉल्व करने वाली हूँ। तो फ्रेंड्स, बात करते हैं ctet exam के बोनस अंक के विषय में। तो दोस्तों, मैं आप सभी को बता दूँ कि पिछले वर्ष सीबीएसई ने ctet की परीक्षा में हालाँकि बहुत सारी शिफ्टों में आपकी एग्जाम ली गई थी, इस बार भी बहुत सारी शिफ्टों में आपकी एग्जाम ली गई है। 28 दिसंबर से लेके 7 फरवरी तक आपकी एग्जाम चलाई गई है। तो पिछले साल क्या हुआ था कि एक शिफ्ट में एक पूरा पैराग्राफ ही बदल दिया गया था। जैसे कि मैं आप लोगों को बता दूँ, जैसे कि हिंदी हो गया, संस्कृत हो गया या इंग्लिश जैसे लैंग्वेज वाले सब्जेक्ट है, उसमें एक पैराग्राफ आता है जिससे संबंधित 9 आपके प्रश्न पूछे गए होते हैं और बच्चों को उनके आंसर दिए देने होते हैं उस पैराग्राफ में से चूज करके, या फिर ग्रामर सेक्शन हो या फिर पैराग्राफ से संबंधित। तो पिछले बार पैराग्राफ कुछ और था और प्रश्न कुछ और था, मिसप्रिंटिंग हो गई थी। तो सीबीएसई ने अपने इस गलती को माना और बच्चों को 9 अंक का बोनस अंक दे दिया। तो पिछले वर्ष देखने को मिला हाईएस्ट 9 अंक तक का बोनस अंक बच्चों को मिला था, जी, जो भी बच्चे उस शिफ्ट से रिलेटेड थे। और मैं बात करूं, पिछले वर्ष एक और घटना ये देखने को मिली थी प्रश्न पत्रों में कि प्रश्न पूछे गए थे, उसके 4 विकल्प आपसे दिए गए थे, लेकिन उन चारों विकल्प में से आपके जो प्रश्न के विकल्प होते, जो आंसर होते, वो उसमें नहीं थी। तो उन शिफ्ट के सारे बच्चों को आपके 1 मार्क्स बोनस के तौर पर दिए गए थे। बाकी तो देखने को मिला ही, बाकी देखने को मिला कि ctet के द्वारा रिजल्ट जारी होने के बाद भी बच्चों ने ब्लेम किया कि उनके 1-2 मार्क्स इधर उधर हो गए हैं, जैसे कि विवादित प्रश्न थे कि कोई प्रश्न आपके विवादित दे दिए जाते हैं जिसका सीबीएसई ने आंसर कुछ माना है और एनसीईआरटी की आपकी बुक में कुछ इस तरह से दी गई होती है, अलग तरीके से दी गई होती है। तो ऐसे प्रश्नों को सीबीएसई ने पिछले साल रिजल्ट जारी होने के बाद भी अपनी गलती को माना और बच्चों को बोनस अंक के तौर पर मार्क्स को बढ़ाए थे और उन्हें नंबर दिए थे। तो सीबीएसई अपनी गलती को मानती है और बच्चों और अभ्यर्थियों के साथ किसी भी तरह का भेदभाव नहीं करती है, उनके साथ धोखा नहीं किया जाता है और उनके मार्क्स को बढ़ा दिया जाता है। तो इस बार भी ऐसी ही उम्मीद है। और रहा बात की आपके अलग तरह के बोने, बोनस अंक का, तो ये सुनने को अक्सर मिलता है कि अगर किसी में और शिफ्टों की तुलना में किसी बच्चों का शिफ्ट हार्ड आ गया, ज़्यादा डिफिकल्ट आ गया, तो उन्हें कुछ नंबर बोनस के तौर पे दिया जाता है, जिसमें 75 टू 80 परसेंट के बच्चे जो होते हैं मार्क्स में बहुत ज़्यादा कमी देखने को मिलती है। उनके मार्क्स, उनके नंबर बहुत ही कम होते हैं और शिफ्टों की तुलना के बच्चों के तुलना में, तो उन्हें बोनस अंक कुछ देखने को मिल सकता है। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कि सीबीएसई के द्वारा ctet की एग्ज़ाम में किसी भी तरह का गलती नहीं किया जाता है। सीबीएसई ctet की एग्ज़ाम में अपनी गलती को मानती है और नंबर को बढ़ा देती है। हालाँकि बहुत सारे जैसे यूपीटेट और और भी बहुत सारे एग्ज़ाम है जिसमें कोर्ट कचहरी का भी चक्कर लगाना पड़ जाता है अभ्यर्थियों को अपने एक दो नंबर के मार्क्स को बढ़ाने के लिए। अगर सरकार उन्हें बोनस अंक के तौर पर नहीं देती है तो उनके पूरी ज़िंदगी का सवाल रहता है, जिसकी वजह से उन्हें कोर्ट कचहरी का भी चक्कर लगाना पड़ता है। लेकिन ctet में ऐसा देखने को नहीं मिलता है। वीडियो को अंत तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों में इसे शेयर भी करिए। धन्यवाद।
में मैं बात करने वाला हूँ बिहार सीईटी बीएड संयुक्त प्रवेश परीक्षा 2023 के बारे में। आप सभी तमाम स्टूडेंट्स बिहार के तमाम सरकारी और प्राइवेट बीएड कॉलेजों में एडमिशन के लिए कंबाइंड इंट्रांस टेस्ट की परीक्षा देने के लिए आप लोग जो है फॉर्म फिलअप करेंगे। इसके लिए बेस्ट बुक जो आ चुकी है प्रिपरेशन के लिए, जो कि है चक्षु पब्लिकेशन की, आप इस बुक को पढ़ सकते हैं। ये बुक जो है एग्जाम क्रैकर बुक है और ये जो है कंप्लीट स्टडी गाइड बुक है। इस बुक की खासियत ये है कि इस बुक में जो है पांच सोल्व पेपर जो है दिए गए हैं। 2022 के भी क्वेश्चन भी इसमें दिए गए हैं। साथ में 2100 प्लस महत्वपूर्ण बहुविकल्पीय प्रश्नों का संग्रह दिया गया है और नवीनतम पाठ्यक्रम के आधार पर इस बुक को बनाई गई है। तो आप सभी तमाम अभ्यर्थी चक्षु पब्लिकेशन की बेस्ट बुक आप ले सकते हैं, इस बुक को आप पढ़ सकते हैं। आप सभी तमाम अभ्यर्थियों के लिए पाठ्यक्रम जो है, सिलेबस जो है यहाँ पर प्रोवाइड किया गया है। सिलेबस देख सकते हैं, जनरल इंग्लिश, समान हिंदी, रीजनिंग और जीके के साथ साथ टीचिंग एप्टीट्यूड के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। कुल 120 प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे परीक्षा में। विषय सूची दी गई है। साथ में आप देख सकते हैं 2021 का हल प्रश्न पत्र दिया गया है, 2020, 2019, 2018 और 2022 के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर इसमें दिए गए हैं। तो आप लोग विषय सूची देख सकते हैं, सभी विषयों से कंटेंट जो है प्रोवाइड किया गया है। आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी सॉल्व कर सकते हैं। बिहार सीईटी बीएड परीक्षा हल प्रश्न पत्र 2022 जो कि परीक्षा कंडक्ट हुई थी 6 जुलाई 2022 को, उसकी क्वेश्चन पेपर जो है आप लोगों के लिए प्रोवाइड किया गया है। तो बेस्ट बुक आ चुकी है Bihar BEd combined entrance test परीक्षा के लिए, जो कि चक्षु पब्लिकेशन की है। आप इस बुक को परचेज कर सकते हैं, ले सकते हैं।
फ्लिपकार्ट से, अमेज़न से, स्नैपडील से। बाय लिंक जो है नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोग के लिए प्रोवाइड कर दिया गया है, वहां से जाकर आप इस बुक को ले सकते हैं। साथ में इनकी सेट प्रैक्टिस की भी बुक आती है। क्वेश्चन को सॉल्व करने के बाद आप सेट प्रैक्टिस बनाएंगे तो उससे आपको ये पता चलेगा कि कितना स्कोर आप कर रहे हैं, कहाँ तक अप्रोच आपका सही है। तो तैयारी के लिए आपकी बेस्ट बुक आ चुकी है चक्षु पब्लिकेशन की। बाय लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोग के लिए प्रोवाइड।